तो चलो सबसे आगे हमरे मन देखब कतारी कर बारे में। कतारी कर उन्नत प्रभेद। किसान भाई, कतारी खाली खाए के लिए भर नखे, उकर से अपने मन कर धन कर अर्जन होई, उकर से बहुत सारा चीज़ बन सकेल। चलो तब हमरे मन आप देखब कि कतारी कर खेती कैसन करल जाए, उकर उन्नत प्रभेद कौन कौन है। कतारी लगिन उन्नत प्रभेद है बी ओ एक सौ सैंतालीस। ई देरी से तैयार होए वाला प्रभेद आहे। ई लाल गिलन रोग अवरोधी आहे। सौ प्रकार कर माटी ले ई बेस आहे। सूखा और जल जमाव सहे कर क्षमता इकर में बेस रहेल। जनवरी कर दोसर हफ्ता में ई तैयार हो जाए। इकर में 20 से 22 प्रतिशत यूक्रोज रहेल। ई कतारी सोझ चरका लेवल हरिया रंगक और लंबा लंबा होयल। इकर में समतल और हरियर फूल होयल। गेंठ छोटका से मध्यम, गोल प्याज आकारी आँख वाला, मध्यम चाकर, हरियर पतई, उपरे बट गोढ़ाल। उपज क्षमता एक हजार क्विंटल प्रति हेक्टर। इकर रोपनी कैसन करल जाए, कखन करल जाए? इकर रोपनी जाड़ कला में करल जाए, माने कि अक्टूबर महीना में, या कि बसंत कला में, माने कि फरवरी महीना। अकवायक कर हिसाब से कतारी कर दो आँख वाला टुकड़ा रोपनी ले बेस रहेल। बिहिन कर टुकड़ा के कवक मन से बचाए चाहिए। इकर लगिन दो ग्राम कार्बेंडाजिम प्रति लीटर पानी में घोल बनाए के दो घंटा तक इके डुबाए के रख देवें। बिहिन कर मात्रा पैंतालीस हजार से पचास हजार दो आँख वाला टुकड़ा जेकर भार लगभग साठ क्विंटल प्रति हेक्टर होयल बिहिन में रखे के चाहिए। अब इके रोपे कर विधि का है सके जानू। नली में तीस सेंटीमीटर गहराई में इके डाल देवें। नब्बे सेंटीमीटर दर से दर कर दूरी रहे के चाहिए। बारिश कला में माटी के चघाए देवें। नली बनाए के रोपनी कर ले दोसर विधि मन से बेस उपज भेटायल। देखो भाई, उपज के भेटाए लगिन उके रोपे कर बढ़िया उपाय भी करे के चाहिए। तो इकर में रोरे मन के उपाय बताल गेलक कि नली बनाए के रोपनी कर ले और विधि मन से बेस उपजा भेटायल। अब भाई इके तो हमरे मन लगाए ले ली। इकर में खाद कर जरूरत है, माइंद कर जरूरत है और उर्वरक कर जरूरत है। तो खेत में एक महीना आगे है दस टन सड़ल गोबर माइंद के डाल देवें। इकर मात्रा कितना होए के चाहिए? एक सौ सत्तर अनुपात अस्सी अनुपात साठ किलोग्राम एन पी के प्रति हेक्टर। इकर अलावे यूरिया 115 kilogram, DAP 176 kilogram, muriate of potash 100 kilogram प्रति हेक्टर ले लेवें।
नेत्रजन कर एक तिहाई मात्रा और स्फुर और पोटास कर पूरा पूरी मात्रा रोपे के बेरा दे देवे। नेत्रजन कर बाँचल दो तिहाई मात्रा के रोपे कर 45 दिनक और 90 दिनक बादे दे देवे। अब पौधा कर संरक्षण का नियर करल जाए? भाई इकरो में पिलवा मन लाग जाए ना, तो पिलवा कर रोकथाम का मध्य करल जाए। इकर मुख्य पिलवा है मूल बेधक। इकर छुआ पिलवा पतई और डांटी कर सहारा से आधार बटे पहुंच जाए। उ बटे कर कोमल भाग के खोज खोज के टोका कर के और भीतरे भीतरे खाए देन। इनियर डांठी कर मध कर भाग खोखला हो जाए, जेकर चलते केंद्रीय पर्ण चक्र सूख जाए, जेके मृत केंद्र यानी कि डेड हार्ट कहें। ई मृत केंद्र के सहजे नी खींचल जा सके, जैसन कि अगोले बेधक में होयल। अब इकर प्रबंधन इकर प्रबंधन लगिन पहिल उपाय का है? कतारी बुने के बेरा किनॉलफॉस एक दशमलव पाँच प्रतिशत धूरा कर प्रयोग 25 किलोग्राम प्रति हेक्टर कर दर से करे चाहिए। दूसर उपाय, क्लोरोपायरीफॉस तरल के पानी में मिसाए के घोल बनाए लेवें। घोल बनाए के दो दशमलव पाँच मिलीलीटर प्रति लीटर पानी झरना से नाली में पसराल गेड़िया मन में छिड़क के ढाँप देख चाहिए। खड़ी फसल में पिलवा कर समस्या बनल रहेल। ई मिसाल मिश्रण के दो दशमलव पाँच मिलीलीटर प्रति लीटर पानी कर घोल से पौधा मनक जड़ के भिंजाए देख चाहिए। अब इकर अलावे औरो इकर में पिलवा मन लागे ना अगोला बेधक। छुआ पिलवा मन पतई मन कर मोट सिरा मन में टोका कर के सुरंग बनाए देवे ना। उमन के हुआए से खाएक भेटायल। ई पिलवा हेठे बटले टोका करते बढ़वाइर बटे चल जायल और कोमल भाग के खाए जायल, जेकर से पौधा कर बढ़वाइर रुक जायल। इसन सुखल पतई के मृत केंद्र कहन। प्रबंधन जून कर आखिरी हफ्ता या जुलाई कर पहिल हफ्ता में कतारी कर पौधा कर आधार भाग में फोरेट दस जी कर प्रयोग 10 किलोग्राम प्रति हेक्टर में करे चाहिए। दानेदार पिलवानाशी कर प्रयोग करल बादे पौधा मन में चारों बटे हलुक माटी के चघाए के पटाए देवे। पायरिला ई पिलवा कर छुआ पिलवा और बड़ पिलवा दुयो पतई मनक हेठे बटक रसा के चुसेन, जेकर चलते पतई मन पियर हो जायल और पाछे घोंघैच जायल। यदि अधिका इसन हो जाए तो कतारी फसल सूख जायल और मर जायल। पिलवा एगो लेसलेसा द्रव्य के निष्कैल जेके मधु बिंदु कहन। इकर प्रबंधन का नियर करल जाए। मोनोक्रोटोफॉस तरल के एक लीटर प्रति हेक्टर में या कि इमाडी क्लोरोपिड सत्रह दशमलव आठ प्रतिशत एक लीटर प्रति हेक्टर कर छिड़काव बेस से करें। गन्ना प्ररोह शूट बेधक ई पिलवा सुरवे कर नोजगल पौधा कर जेकर में गेंठ नी बन है अप्रैल से जून कर महीना तक हो जाए। छुआ पिलवा पौधा कर आधार भाग में प्ररोह में टोका कर के भीतरे चल जाए और भीतरे कर भाग के खाए जाए। इकर चलते केंद्रीय वर्ण चक्र सूख जाए जेके मृत केंद्र कहल जाए। पाछे गोटेक पौधा सूख जाए। कतारी में गेंठ बन गेले और अधिका होले मृत केंद्र नहीं बनेल और खराबी कुछे गेंठ तक रह जाए। प्रबंधन मूल बेधक कर प्रबंधन लगिन अपनाल उपाय से एहो कीट के रोकल जा सकेल। क्लोरोपाइरीफोस दस जी कर दानेदार दवाई के कतारी कर गामा रोपनी कर तीस और साठ दिनक बादे प्रयोग करें। बीमारी कर रोकथाम फसल चक्र अपनाए चाहिए। ब्लाइटॉक्स पचास प्रतिशत शून्य दशमलव दो प्रतिशत या कार्बेंडाजिम शून्य दशमलव शून्य पाँच प्रतिशत के छिड़काव कर देवें। कार्बेंडाजिम शून्य दशमलव एक प्रतिशत गर्म पानी में 50 डिग्री सेल्सियस से 30 मिनट तक पोरियो कर दवाई करें।